हे बच्चों, welcome back to new another video. तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे सिरमौर के इतिहास के बारे में, उसकी स्थापना, उसका प्राचीन नाम और इससे रिलेटेड जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देते, देख लेते हैं सिरमौर का इतिहास, यानी सिरमौर का नामकरण कैसे हुआ। sirmour ke pracgin nivasi कुलिंद थे। कौन थे सिरमौर के प्राचीन निवासी? कुलिंद थे। कुलिंद राज्य मौर्य साम्राज्य के शीर्ष पर था, यानी कि जैसे ये कुलिंद होगा, आ, ये मौर्य साम्राज्य और इसके शीर्ष पर यानी ऊपर की तरफ क्या है, सिरमौर स्थित था, जिस कारण इसे शिरमौर्य की संज्ञा दी गई। शिरमौर्य मतलब सिर के ऊपर जो मोर लगा होता है उसका, यानी सिर के ऊपर जो सजा हुआ है, जो कालांतर में सिरमौर बन गया, जो कि अब आज के समय में सिरमौर के नाम से जाना जाता है। अन्य जनश्रुतियों के अनुसार जो अन्य लोग हैं उनका मानना था कि राजा रसालू के जो पूर्वज थे उनका नाम क्या था, सिरमौर था, इसलिए राज्य का नाम सिरमौर पड़ा है। रियासत की राजधानी का नाम सिरमौर होने के कारण रियासत का नाम सिरमौर पड़ा। और कुछ कहते हैं कि सिरमौर के जो राजा रसालू थे उनके जो पूर्वज थे उनका नाम सिरमौर था, इसलिए सिरमौर पड़ा है। और कुछ लोग कहते हैं कि रियासत की राजधानी का नाम सिरमौर होने के कारण यहाँ का नाम सिरमौर पड़ गया, ठीक है। और कुछ लोग कहते हैं कि इस क्षेत्र में सिरमौरिया देवता की पूजा की जाती है, जिससे जिसके कारण जिसके कारण राज्य का नाम सिरमौर पड़ा है। अलग अलग विचारधारा है सबकी। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा कि सिरमौर का प्राचीन, जो सिरमौर के जो प्राचीन निवासी थे वो कुलिंद थे। कुलिंद राज्य मौर्य साम्राज्य के शीर्ष पर स्थित था, जिसके कारण इसे शिरमौरी की संज्ञा दी गई, जो कालांतर में क्या है, सिरमौर बन गया है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि राजा रसालू के जो पूर्वज थे उनका नाम सिरमौर था, जिसके कारण सिरमौर पड़ा। कुछ लोग कहते हैं कि राज रियासत की राजधानी जो सिरमौर थी इसके कारण सिरमौर पड़ा है। और कुछ लोग कहते हैं कि उस क्षेत्र में क्या होती थी, सिरमौरिया देवता की पूजा की जाती थी। ठीक है, इतना समझ आया। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं सिरमौर रियासत की स्थापना। अब सबसे मेन क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि सिरमौर रियासत की स्थापना किसने करी। देखिए, सिरमौर रियासत की स्थापना ग्यारह सौ उनतालीस ईस्वी में जैसलमेर जैसलमेर के राजा सालवाहन के पुत्र राजा रसालू ने की थी। शॉर्टकट में हम इसको बोल सकते हैं राजा रसालू ने की थी। कब की थी? ग्यारह सौ उनतालीस ईस्वी में की थी। उन्होंने इसकी राजधानी सिरमौरी ताल की थी। राजा रसालू ने क्या कहते, सिरमौर रियासत की जो राजधानी थी वो सिरमौरी ताल कर दी थी। ठीक है, इतना आया। सिरमौर रियासत की राजधानी स्थापना किसने की थी? राजा रसालू ने की थी। राजा रसालू किसका पुत्र था? जैसलमेर का, जैसलमेर के राजा सालवाहन का पुत्र था, जिनका नाम उग्रसेन था। उग्रसेन के नाम से जानते हैं हम राजा सालवाहन को। और कब हुई थी इसकी? ग्यारह सौ उनतालीस ईस्वी में सिरमौर रियासत की स्थापना की थी राजा रसालू ने। नेक्स्ट देख लेते हैं सिरमौर रियासत का प्राचीन नाम। सिरमौर रियासत जो एक बुक लिखी है रणजोर सिंह ने लिखी है एक पुस्तक तारीख टू रियासत सिरमौर, तारीख तारीख टू सिरमौर रियासत। उसमें उन्होंने क्या बताया है कि जो सिरमौर रियासत है उसका प्राचीन नाम क्या था? सुलेकिना था। क्या था? सुलेकिना था। एक बार दोबारा से इसका जल्दी से रिवीजन कर। तो कुलिंद थे और कुलिंद राज्य मौर्य साम्राज्य के शीर्ष पर से था, जिसके कारण उन्हें सिरमौरी की स्थापना की गई। तो प्राचीन जो प्रेजेंट यानी कालांतर में क्या है, सिरमौर है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि वहाँ पे राजा जो राजा रसालू थे जिन्होंने सिरमौर की रियासत की स्थापना करी थी, उसके पूर्वज से पूर्वज का नाम सिरमौर था। कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पे सिरमौर या देवता की पूजा की जाती थी। कुछ लोग कहते हैं कि रियासत की राजधानी का नाम सिरमौर होने के कारण यहाँ का नाम भी सिरमौर पड़ गया। ठीक है, अब स्थापना की बात आती है जो राजा रसालू ने की थी, जो कि उग्रसेन यानी सालवाहन का पुत्र था, राजा सालवाहन का पुत्र था और ग्यारह सौ उनतालीस ईस्वी में की थी। और उन्होंने क्या की थी, सिरमौर जो रियासत की थी उसकी राजधानी कहाँ करी थी, सिरमौरी ताल। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और नेक्स्ट बात करते हैं कि सिरमौर सिरमौर रियासत का प्राचीन नाम के सुलेकिना था। क्या था? प्राचीन नाम सुलेकिना था। और रणजोर सिंह ने क्या पुस्तक लिखी थी? पुस्तक लिखी थी तारीख टू रियासत सिरमौर। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि राजा तारीख टू रियासत पुस्तक किसने लिखी थी? ये लिखी थी राजा रणजोर सिंह ने। अब इससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, सिरमौर सिरमौर का संस्थापक कौन है? सिरमौर रियासत का संस्थापक कौन है? करम प्रकाश, राजा माही प्रकाश, शमशेर प्रकाश या राजा रसालू? तो इसका करेक्ट आंसर है राजा रसालू, अभी हमने ऊपर पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं, राजा रसालू ने किस देश की राज्य की स्थापना करी थी? राजा रसालू ने किस देश के राज्य की स्थापना करी थी? देश ने यहाँ पे किस राज्य की स्थापना करी थी? तो वह था सिरमौर। ठीक है, सिरमौर रियासत का प्राचीन नाम क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, सिरमौर रियासत का प्राचीन नाम क्या था? तो क्या था प्राचीन नाम? जैसलमेर, सिरमौर, सुलेकिना या रितेश्वर? तो पूर इसका प्राचीन नाम क्या था? सुलेकिना, जो हमने यहाँ पे पढ़ा है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, तारीख टू रियासत सिरमौर पुस्तक किसने लिखी थी? किसने लिखी थी? राजा मदन सिंह ने, राजा मदन सिंह ने, रणजोर सिंह ने, राजा उग्रसेन ने, राजा शमशेर प्रकाश ने। है तो इसका करेक्ट आंसर है राजा रणजोर सिंह ने। अभी हमने ऊपर पढ़ा है, राजा रणजोर सिंह ने क्या लिखी है? तारीख टू रियासत सिरमौर पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिरमौर या सिरमौर का प्रा, sirmour ke pracgin nivasi कौन थे? कुलिंद, ब्रिटिश, गोरखे या सभी? तो अभी हमने ऊपर पढ़ा है कि sirmour ke pracgin nivasi कौन थे? कुलिंद थे, जो कि मौर्य साम्राज्य के शीर्ष पे रहते थे ये।
ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राजा रसालू के पिता का क्या नाम था? यानी राजा जो रसालू थे वो किसके पुत्र थे? राजा मदन सिंह, राजा सालवाहन, उदित प्रकाश या रंजीत सिंह? तो हमने पढ़ा है राजा सालवाहन, जिसको हम उग्रसेन, जिसका नाम है उग्रसेन।
क्वेश्चन है, सिरमौर रियासत की स्थापना डैश डैश ईस्वी में राजा रसालू ने की थी। कौन सी ईस्वी में करी थी? ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ पचानवे में, थर्टी नाइन में या ग्यारह सौ बारह सौ सत्रह ईस्वी में। तो हमने पढ़ा था राजा रसालू ने कब करी थी? ग्यारह सौ उनतालीस ईस्वी में सिरमौर रियासत की स्थापना की थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।